तो मैं आपको बताऊं, मैंने पहले वीडियो बनाया था तो जिसमें आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने यही कमेंट किया था कि जो चिड़िया है उसकी माँ के साथ उसकी अनबन हुई है, उसकी सास के साथ नहीं हुई है। और मैंने तुम्हें पहले ही बोला था कि ऐसा नहीं है, उसने अपनी सास के ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाए थे तभी उसके साथ तू तड़ाक हुई थी उसके पति की। ये बात मैंने आपके साथ शेयर किया था और आप मुझे क्या कर ज्ञान दे रहे थे कि नहीं Taruna, आपको नहीं पता, उसकी माँ के साथ उसकी वो अपनी माँ से बात करती थी, इस वजह से उनके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। तो देखो भाई, मैं जो भी बोलती हूँ प्रूफ के साथ बोलती हूँ। अब तो मेरी बातें आप लोगों के सामने सारी sacchai आने लगी है, फिर आपको समझ में नहीं आता, एक एक बात मेरी सच होती नजर आ रही है आपको, फिर आप ऐसा बोलते हो। मैं हमेशा से बोलती हूँ कि मेरे चैनल पे सिर्फ sacchai मिलती है, इधर उधर की बातें करके मुझे वीडियो बनाना या फिर इतना मेरे पास ना तो टाइम होता है ना ही मैं इतना कर सकती हूँ एफर्ट, ठीक है ना। तो सौ से सीधी एक बात है, ये चीज़ मैंने पहले ही कही थी जब उसने अपने भाई को पैसे दिए थे, ये बात मैंने आपको नहीं क्लियर की थी क्योंकि इस चीज़ में मैं खुद क्लियर नहीं थी, मुझे इतना डीपली नहीं पता था, पर जितना मुझे इतना मुझे पता चल गया था कि उसने अपने अपनी मदर इन लॉ के लिए कुछ गलत बोला था जिसकी वजह से ये सब चीज़ें हुई थी। और ये और वो इतनी दूर नहीं है, उसी के पास है। ऐसा ये सब एक ड्रामा क्रिएट किया गया था, कुछ चीज़ें अच्छी निकली हैं, कुछ चीज़ें बुरी निकली हैं। आज जब ये वीडियो शूट करके अपलोड किया गया है उस टाइम पे सब चीज़ें कवर कर दी गई हैं, ना ही बैग दिख रहा है, ना ही कपड़े दिख रहे हैं, ना ही टीवी दिख रहा है, ना ही मतलब कुछ चीज़ें ऐसी नहीं दिख रही हैं, सब चीज़ों को कवर कर दिया गया है कि इस तरीके से जो झूठ है वो पकड़ा ना जाए, ये चीज़ सोचकर। पहले कॉल भी मिलाई गई थी बट अब कॉल भी नहीं मिलाई गई है क्योंकि लोग उनकी कॉल को पकड़ ले रहे हैं कि सामने ही बैठ के कॉल चल रही है, फिर ये चीज़ें हो रही है। काफ़ी अच्छी तरीके से इस चीज़ इस बार उन्होंने research की है अपने ऊपर, तो ये चीज़ तो हो गई, ठीक है। दूसरी बात मैं आपके साथ जो शेयर करना चाहती हूँ वो ये है कि एक बात बताओ, थोड़ा सा सोचिएगा, कोई भी हो, अगर आप इतनी बड़ी रकम, जैसे वो बोल रही है मुझे इतना नहीं है, पच्चीस हज़ार रुपये आप अपने पीहर में दे देते हो और आपके हस्बैंड को नहीं पता होता और आपकी सासू माँ घर में आती हैं, आप उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा देते हो, तो पहली चीज़ तो ये चीज़ें सही हैं क्या? नहीं है ना। अरे तुम्हारे लिए तुम्हारी फैमिली की वैल्यू है तो उसके लिए उसकी फैमिली की वैल्यू नहीं है। मैं सिर्फ एक इंसानियत के नाते यहाँ पर ये बात रख रही हूँ और मुझे नहीं पता कि उनकी बातों में कितनी sacchai है कितनी नहीं है, पर मैं सिर्फ ये चीज़ें आप लोगों को बताना चाहती हूँ। ऐसे भी किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगा देना, ऐसे भी किसी को एकदम से ब्लेम कर देना, ये सब चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। थोड़ा सा समझने की कोशिश करा करो, परिवार है, बच्चा है, हमेशा से ये चीज़ बोलती हूँ, तुम दोनों के चक्कर में कोई नहीं पिस रहा है, बच्चे की रेल बन रही है, इस घर से उस घर, उस घर से इस घर। वैसे तुम अपने घर में ही बैठी हो, अब तुम चाहे अपने मायके के घर में आकर बैठी हो या फिर अपने किसी फ्रेंड के घर में आके बैठी हो, ये कुछ नहीं है। और तुम्हारे जो हस्बैंड है वो आप ही के साथ हैं। जो इमेज आपने ख़राब की है आज, अब आप चाहती हैं कि वो इमेज फिर से स्टार्ट की जाए, क्योंकि पहले तो भैया मैंने तुम्हारी इमेज ख़राब कर दी, अब मैं अपनी इमेज ख़राब करके तुम्हें सही साबित कर दूंगी।
और क्योंकि भैया ये सब चीज़ें ऑडियंस को पसंद नहीं आ रही है और अब मेरे धीरे धीरे पोल खुलता जा रहा है और ये झूठ मैं ज़्यादा लंबे टाइम तक लेके भी नहीं चल सकती हूँ तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला था, जो होगा बहुत जल्दी आने वाला है सब चीज़ आप लोगों के सामने। तो जो भी इन दोनों मियाँ बीवी का ड्रामा है, जो भी कुछ है, ये बहुत जल्दी पर्दाफाश होने वाला है और एक नई स्टोरी के साथ ये सब चीज़ें क्लियर की जाएगी, वो वहाँ जाएगी, वो वहाँ आएगा, फिर माफ़ी होगी और फिर से आप लोगों के सामने वही हैप्पी हैप्पी वाले ब्लॉग्स चलेंगे। क्योंकि भैया आईफोन जो फोर्टीन है, उसका तो पेमेंट आ चुका है और इतना अमाउंट हमने कर लिया है कि हमारा जो फ़ोन है वो फ्री हो गया। भैया ऐसा भी जुनून किस बात का मुझे बताओ। फ़ोन तो दस हज़ार वाले फ़ोन में भी बात होगी और बीस हज़ार फ़ोन में भी बात होगी, वीडियोस बनेंगी। तो आईफोन फोर्टीन जब लेना लेना चाहिए। वैसे तुम एक पुअर फैमिली से बिलोंग नहीं करती हो, क्योंकि पुअर फैमिली वाला मतलब गरीब आदमी कभी ये नहीं सोचेगा कि भैया मुझे आईफोन फोर्टीन नहीं लेना है, मुझे तो उससे अलावा मुझे बात नहीं करनी है। पहले नोटिस किया आपने इनके पास कोई और फ़ोन था, जब इनके हबी का फ़ोन आया था, अब इनके जब हबी के फ्रेंड का फ़ोन आया तो इनके पास दूसरा फ़ोन है। क्योंकि भैया उनके घर में अब जो बात होगी, क्योंकि ये बात मैं रख रही हूँ तो इसका कुछ ना कुछ तो निकलेगा ना। तो अब वो बोला जाएगा कि उनके घर में इतने सारे लोग हैं तो वो लोग फ़ोन यूज़ करते हैं। अभी कुछ टाइम ये बोला गया था कि ना ही वो व्हाट्सअप चलाते हैं, ना ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैं, कहीं पे कुछ नहीं है। तो भैया जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं है, ना वो व्हाट्सअप चलाते हैं, तो उनके पास देखो आज के टाइम में तो सबके पास ही टच के फ़ोन होने अनिवार्य हो चुके हैं, तो इस चीज़ पे बोलना नहीं जा सकता। पर वही चीज़ें हैं, अपना थोड़ा माइंड यूज़ करो, सोचने और समझने की कोशिश करो कि Taruna कभी झूठ नहीं बोलती है। और अब तक भी मेरी जितनी वीडियो आई है, कल हाँ मैं थोड़ा रिएक्शन ज़्यादा मेरा हार्डली हो गया था, पर मैंने उसको थोड़ा कॉमेडी में लेकर, थोड़ा गुस्सा लेकर ये सब चीज़ें किया था। आपको पसंद आया, thank you तहे दिल से। और उसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला और यूट्यूब ने भी मुझे बोला है क्या तुम बड़े वाले थंबनेल लगा रही हो, तो मुझे सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि जब आपकी तारीफ़ लोग करते हैं वो तो अच्छा ही लगता है, और जब खुद जिस आप प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं वो प्लेटफॉर्म अगर आपको अप्रिशिएट करता है तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं यहाँ कहीं उसको लगा दूँगी, आप देखिएगा। यूट्यूब ने खुद ने कहा है कि मेरे जो थंबनेल होते हैं वो ए वन थंबनेल होते हैं, और पहली बार मुझे ऐसा मतलब यूट्यूब ने बोला है तो वो चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। तो चलो मैं इस वीडियो का यहीं करती हूँ एंड अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद कीजिएगा। यही इनकी नौटंकी थी वो आप लोगों के साथ शेयर की। तो नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है बहुत ही हार्डली रिएक्शन आने वाला है और वो रिएक्शन इन्हीं के ऊपर होगा, तो उस वीडियो का वॉच कीजिएगा। वो वीडियो आपको शाम तक पाँच या छः बजे तक आपको मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो का वेट कीजिएगा, क्योंकि आज है एकादशी और एकादशी पे बहुत सारा काम होता है घर में, तो इसी वजह से मैं प्रॉपर अपना टाइम नहीं दे पा रही हूँ। पर जितना भी होगा जो भी होगा सब आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। और अपना इसी तरीके से मुझे प्यार दीजिएगा ढेर सारा, और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती है लाइक एंड शेयर कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में मत भूलिएगा। Bye bye, love you all, thanks for watching. जय माता दी।